नमस्कार दोस्तों आज हम बनाएंगी हरी मिर्ची का आचार हरी मिर्ची का आचार खाने में बहुत ही जदा टेस्टी लगता है और यह खाने के स्वात को दुगुना कर देता है तो हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं हमने 300 ग्राम हरी मिर्ची ले ली है तो हमने हरी मिर्ची म लुटी वाली ली है हम चाही तो बारिक वाली भी ले सकते हैं तो हम इस प्रकार से लमबा-लमबा काटना है हरी मिर्ची को अ लंबा काठने से इसमें मसाला अच्छे से लग जाएगा मिर्ची पर इसी प्रकार से हमने सारी मिर्ची काठनी है हम ने इसकी बीज नहीं निकालने से इसका तीखा पर निकल जाएगा तो हमने बीज लिगे कि नहीं निकाले अब एक बाउल कि उसमें मैंने तीन चम्मच नाला हिसरी डाल लिए को बढल फार हो दो एंगे कि भी इसमें मसाले डाल लेंगे प्नख ब्हुनेंगे लो प्लेंगे लें लिए फिर बूहरण रहां सकते हैं अब आम यह जिसेठेल कोियादा तो होगे है आप फंग इस बन कर देंगे उनको एक प्लेट में निकाल लेंगे इस थाँड़ा ओने के लिए कि अब हमने पेन लिया है उसमें तेल डाल दिया है तेल को में अच्छे से गरम करना है जब तक द्रुवा निकले जब तक हम अच्छे पर दश्राइब करना है अगर दुवा निकलने लग जाए तप हम इसे बंद कर देना है अब हम जू मसाले लिए हमको दरदरा पीस लेना इस परिके से या ज्यादा बारिक अब हम आदा चमश लाल-मकषी पौडर ड़ाल डाल सकते हैं चमणहीं 0 मिलamento लिए तीखी ताहिए यादा भी डाल सकते हैं अब हमें अबसधी स्कुन धिख ग्यांगे शीह उचीह फाफिखते क्वारusego अब हम अच्छे से mix कर लेंगे इनको mix करने के बाद हम इसमे विनेगर भी डाल सकते हैं वो विनेगर नहीं है तो हम नेमबू डाल सकते हैं तो हम एक नेमबू डाल देंगे इसमें नेमबू डालने से अचार खराब नहीं होगा और हम 6 मैने तक आराम से अचार को खा सकते हैं अब हम एक बन्नी में भरके रख लेंगे ये दो दिन बाद में तयार हो जाएगा अचार तो दो दिन बाद में खा सकते हैं